Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, गाड़ियों का कौन सा पार्ट्स कब बदलना चाहिए इसके ऊपर मैंने सेपरेट वीडियोस अपलोड किया है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको Timing Chain के बारे में बताऊंगा। सवाल ये है कि Timing Chain को कब बदलना चाहिए। अब फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले तो आप ये समझ लो कि जो Timing Chain होता है वो एक पीरियोडिक मेंटेनेंस का पार्ट्स नहीं है। तो यहाँ पे कुछ इस तरह का सीन नहीं है कि दस हज़ार, बीस हज़ार या चालीस पचास हज़ार किलोमीटर चलाने के बाद इसे बदल देना चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर Timing Chain अपने फंक्शन को, अपने काम को अच्छी तरह से नहीं करे तो ही इसे बदलना चाहिए। अब सवाल ये भी निकल कर आता है कि आपको कैसे मालूम चलेगा कि आपकी गाड़ी का Timing Chain सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो फ्रेंड्स देखिए, ऐसे फाइव Symptoms है, पांच लक्षण है जो कि ये इंडिकेट करते हैं कि Timing Chain में प्रॉब्लम है, वक्त आ गया है, इसे बदल देना चाहिए। और इन पांचों Symptoms के बारे में आपको आगे इस वीडियो में डिटेल में बताऊंगा। वैसे बहुत सी गाड़ियों में टाइमिंग बेल्ट को दिया जाता है, इनके बीच में आपस में क्या डिफरेंस है उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। मैं आपको बताता हूं कि Timing Chain एग्जैक्टली हमारी गाड़ियों के engine में काम क्या करता है और ये इतना जरूरी क्यों है। तो फ्रेंड देखिए, engine का जो crankshaft होता है और जो camshaft होता है, इन दोनों के एक एक एंड पे स्प्रॉकेट लगा हुआ होता है और Timing Chain इस स्प्रॉकेट के साथ कनेक्टेड होता है। अब जब आप अपने गाड़ी के engine को स्टार्ट करते हो तो जैसे ही crankshaft घूमने लगता है तो crankshaft timing chain को रोटेट कराता है। फिर बदले में जो Timing Chain है जो कि ऊपर में जाके camshaft से कनेक्टेड है वो camshaft को रोटेट कराता है और camshaft के रोटेशन से, camshaft के घूमने से जो इनटेक वाल्व है और जो एग्जॉस्ट वाल्व है वो ओपन और क्लोज होते हैं। अब देखिए, यहां पे आप गौर कीजिएगा कि जो Timing Chain है उसमें जो टाइमिंग वर्ड है उसका यूज इसलिए किया गया है क्योंकि जो इनटेक और एग्जॉस्ट वाल्व है इनका सही टाइम पे ओपन और क्लोज होना engine के प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए, कंबशन स्ट्रोक को सही तरह से कंप्लीट होने के लिए, engine को सही तरह से पावर प्रोड्यूस करने के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये जो Timing Chain है वो सही तरीके से इनटेक और एग्जॉस्ट वाल्व के ओपनिंग और क्लोजिंग के टाइमिंग को कंट्रोल, मॉनिटर और सुपरवाइज करता है, इसलिए ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब फ्रेंड्स देखिए, कई बार अलग-अलग कारणों से जो Timing Chain है वो या तो ढीला हो जाता है या फिर वो वेयर आउट हो जाता है, वो घिस जाता है। और अगर ऐसा कुछ होता है तो उससे engine में बहुत तरह के प्रॉब्लम्स क्रिएट होने लगते हैं, जो कि मैं आपको भी आगे क्या करके डिटेल में बताने ही वाला हूं। चलिए अब हम लोग इस पॉइंट के ऊपर में आते हैं कि वो क्या-क्या Symptoms है जो कि आपको इंडिकेट करते हैं कि आपकी गाड़ी का Timing Chain खराब हो चुका है। और जो पहला सिम्टम है वो है Engine rattles while idling. Friends, जब Timing chain ढीला हो जाता है तो उसके वजह से engine से रैटलिंग का साउंड सुनाई देने लगता है। मैं आपको आसान तरीके से समझाता हूं। आपने गौर किया हो कि जब आपके Bike का जो chain है, अगर वो chain ढीला होता, आप अपने Bike को चलाते हो तो आपको अपने Bike के chain के साइड से क्या होता है, बहुत ज़्यादा साउंड जो आवाज़ है वो सुनाई देने लगता है। सेम कुछ इस तरह से कंडीशन हो जाता है जब Timing chain अगर ढीला हो जाता है तो वहाँ पे engine के अंदर में वाइब्रेशन ज़्यादा क्रिएट होने लगता है, क्योंकि जो Timing chain का रोटेशन है वो स्मूथ नहीं हो पाता है, नॉइज बढ़ जाता है, रैटलिंग का साउंड सुनाई देने लगता है। और ये जो साउंड है, अगर हम लोग Bike की बात कर ले तो जब आप अपने Bike के engine को स्टार्ट करते हो और आइडलिंग का पोजीशन होता है, सिर्फ engine स्टार्ट है, आप Bike को चला नहीं रहे हो, तो ये जो रैटलिंग का आवाज़ है वो ज़्यादा सुनाई देता है। लेकिन जब मोशन में होता है तो आवाज़ कम सुनाई देता है। ठीक है, तो अगर आपको engine से इस तरह से आवाज़ आ रहा है तो आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो सकते हो कि Timing chain में प्रॉब्लम आ गया है। और जो दूसरा सिम्टम है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है वो है engine मिसफायर और रन पुअरली। अब देखिए यहाँ पे कंडीशन क्या कि हमारे बेसिकली engine में क्या होता है कि जो crankshaft है और जो camshaft है, इनका जो रोटेशनल रेशियो है वो टू इस टू वन का होता है। ठीक है, यानी कि आसान लफ्जों में कहना हो तो जब crankshaft दो बार कंप्लीटली घूम जाता है तो camshaft का एक कंप्लीट रोटेशन होता है। ये बहुत जरूरी है कि ये रेशियो सही तरह से मेंटेन हो ताकि engine बेहतर तरीके से काम कर सके, और इसे मेंटेन करने की जिम्मेदारी बहुत हद तक Timing chain की ही होती है। अब Timing chain में अगर वेयर आउट हो जाए, घिस जाए या ढीला हो जाए, कोई और प्रॉब्लम आ जाए, तो फिर क्या होता है कि ये रेशियो गड़बड़ा जाता है। और उसके वजह से क्या होता है कि जिस वक्त जिस टाइम पे engine के आरपीएम के हिसाब से जो हवा और पेट्रोल का मिश्रण engine के सिलेंडर के अंदर में जलना चाहिए वो थोड़ा सा गड़बड़ा जाता है, मिस फायरिंग का शिकायत देखने को मिलता है। साथ ही जो एक्सेलरेशन है उसका भी प्रॉब्लम होने लगता है, यानी कि आप एक्सेलरेट जितना करते हो उतना तेजी से गाड़ी आगे की तरफ नहीं भागता है। तो ये भी एक चांस हो सकता है कि Timing chain का प्रॉब्लम है, क्योंकि engine पावर सही तरीके से प्रोड्यूस नहीं कर पा रहा है। अब जो अगला सिम्टम है वो है metal shavings found in the engine oil. अब फ्रेंड्स, कई बार अगर ऐसा सिचुएशन आ जाए कि आप अपनी गाड़ी के engine ऑयल को चेंज करा रहे हो, मैकेनिक बोले अगर आप खुद से करते हो, आप खुद से नोटिस करो कि जो वहां पे मेटल पार्टिकल्स और आपको मिल रहे हैं, तो हो सकता है कि ये Timing chain के वेयर आउट होने के घिसने की वजह से वो आपको मेटल्स दिखाई दे रहे हैं। हालांकि मैं आपको क्लियर करना चाहूंगा कि जो मेटल पार्टिकल्स है वो सिर्फ Timing chain के नहीं होते हैं, engine के बाकी के पार्ट्स में अगर फ्रिक्शन बढ़ जाए, अगर वेयर आउट हो जाए, जैसे कि आप सिलेंडर वॉल की ही बात कर लो, तो भी ये मेटल पार्टिकल्स देखने को मिलते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं एक कारण जो हमारा Timing chain का वेयर आउट होना भी यहाँ पर होता है।
अब देखिए अगला जो सिम्टम है वो है अगर engine वोंट स्टार्ट और फेल्स। देखिए कई बार क्या होता है, बहुत रेयर केस में होता है लेकिन होता है कि अगर आप बहुत कोशिश कर रहे हो अपने Bike के या दूसरी गाड़ियों के engine के स्टार्ट करने की, लेकिन engine स्टार्ट नहीं हो रहा है, आपने बेसिक चीज़ों को चेक कर लिया, आपको प्रॉब्लम कहीं दिख नहीं रहा है, तो हो सकता है कि जो Timing chain है वो ब्रेक कर गया है, वो टूट गया है। बहुत ही सीरियस ये कंडीशन होता है। और ये जो Timing chain अगर ब्रेक होता है तो आगे चलकर क्या करता है कि बाकी के पार्ट्स को भी डैमेज करता है। तो अगर engine बहुत कोशिश करने के बाद भी स्टार्ट नहीं हो रहा है तो हो सकता है कि Timing chain है वो ब्रेक कर गया है, ठीक है। और जो अगला रीज़न है, जो अगला सिम्टम है वो है चेक engine लाइट। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि कई बार गाड़ियों में जो चेक engine लाइट है वो ऑन हो जाता है। हालांकि चेक engine लाइट भी बहुत सारे गाड़ियों के अलग-अलग प्रॉब्लम के वजह से भी ऑन होता है, लेकिन इनमें से एक वजह जो हमारा Timing chain है उसका ख़राब होना भी होता है। तो अगर चेक engine ऑन जो लाइट है वो ऑन है और आपकी गाड़ी का जो engine है वो स्टार्ट नहीं हो रहा है तो भी आप चेक करा लो कि Timing chain सही है कि नहीं है। और मैं आपको यहाँ पे ये भी क्लियर करना चाहता हूँ कि Timing chain का इन जनरल लाइफ बहुत ज़्यादा होता है, पचास हज़ार, अस्सी हज़ार, एक लाख किलोमीटर या उससे भी ज़्यादा। ये बहुत जल्दी ख़राब होने वाले पीरियोडिक मेंटेनेंस वाले पार्ट्स नहीं है, आप इस बात का भी ख्याल रखें। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.